इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा राजस्थान के नए जीके के 2500 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन के पार्ट थ्री की चर्चा करूंगा। और अगर अभी तक आपने पार्ट फर्स्ट और सेकंड नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जहां पार्ट फर्स्ट में आपको अनूपगढ़ जिले से संबंधित एमसीक्यू क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और पार्ट सेकंड में आपको बालोतरा जिले से संबंधित महत्वपूर्ण एमसीक्यू क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। आज पार्ट थ्री में मैं आपसे ब्यावर जिले से संबंधित महत्वपूर्ण एमसीक्यू क्वेश्चन की चर्चा करूंगा। डेली ये क्लास आपको इसी यूट्यूब चैनल पर देखने को मिलेगी, इसलिए वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और पीडीएफ आपको वन के व्यू क्रॉस होने के बाद हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे देखने को मिलेगी, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ। अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया तो आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। तो आज बात करूंगा पार्ट थ्री में, जिसमें ब्यावर जिले से महत्वपूर्ण एमसीक्यू क्वेश्चन की चर्चा करूंगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ये दोनों जरूर कर लीजिए और नोटिफिकेशन भी ऑन कर दीजिए ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो ब्यावर जिले से संबंधित महत्वपूर्ण एमसीक्यू क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है कि ब्यावर को जिला बनाने की घोषणा कब की गई। आपके पास ऑप्शन है चार अगस्त दो हज़ार तेईस, तीन अगस्त दो हज़ार तेईस, छः अगस्त दो हज़ार तेईस, सत्रह मार्च दो हज़ार तेईस। तो ब्यावर को जिला बनाने की जो घोषणा है वो 17 मार्च 2023 को मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा की गई थी। कांग्रेस सरकार के समय इसकी घोषणा हुई थी। तो डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्यावर को जिला बनाने की मंत्रिमंडल मंजूरी कब दी गई है? 4 अगस्त 2023, 1 अगस्त 2023, 16 अगस्त 2023, 17 मार्च 2023। तो ब्यावर को जिला बनाने की मंत्रिमंडल मंजूरी है ये कब दी गई है? आपका राइट आंसर हो जाएगा 4 अगस्त 2023 को मंत्रिमंडल मंजूरी दी गई है। ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्यावर को जिला बनाने की अधिसूचना कब जारी की गई है? 4 अगस्त 2023, 3 अगस्त 2023, 6 अगस्त 2023, 17 मार्च 2023। तो ब्यावर को जिला बनाने की जो अधिसूचना है वो आपके 6 अगस्त 2023 को जारी की गई है। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्यावर जिले का उद्घाटन किसने किया है? गोविंद सिंह डोटासरा, ममता भूपेश, गोविंद राम मेघवाल, अशोक गहलोत। तो ब्यावर जिले का जो उद्घाटन है वो ममता भूपेश ने किया है। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्यावर जिले का निर्माण किन किन जिलों से किया गया है? अजमेर, भीलवाड़ा, पाली, राजसमंद, उपयुक्त सभी। तो ब्यावर जिले का निर्माण है अजमेर, भीलवाड़ा, पाली और राजसमंद, इन चारों जिलों से किया गया है। डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि टोटल 2500 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन की सीरीज आपको डेली इसी तरह इस यूट्यूब चैनल पर देखने को मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्यावर जिले के प्रथम पुलिस अधीक्षक कौन है? राजीव कुमार, राजेंद्र कुमार, कल्पना शेखावत, नरेंद्र सिंह। तो ब्यावर जिले के प्रथम पुलिस अधीक्षक है आपके नरेंद्र सिंह। डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नए जिलों के प्रथम पुलिस अधीक्षक और प्रथम जिला कलेक्टर आपको मालूम होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्यावर जिले में कितनी विधानसभा सीटें हैं? सात, पाँच, तीन, दो। तो ब्यावर जिले में आपके तीन विधानसभा सीटें हैं। करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सी। तीन विधानसभा सीटें कौन कौन सी है तो आपको बता देता हूं। तीन विधानसभा सीटें हैं ब्यावर, मसूदा और जैतारण। नेक्स्ट क्वेश्चन, नया नगर किसका उपनाम था? ब्यावर, उदयपुर, जोधपुर, डीग। तो नया नगर आपके ब्यावर का उपनाम था। ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नारायण सागर बांध किस जिले में स्थित है? सलूम्बर, उदयपुर, ब्यावर, डीग। तो नारायण सागर बांध है ये आपके ब्यावर जिले में स्थित है। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की प्रथम mills the Krishna mills limited की स्थापना कब की गई है? अठारह सौ उनानबे, अठारह सौ, उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ चौहत्तर। तो राजस्थान की प्रथम mills the Krishna mills limited की स्थापना है यह आपके सत्रह जून अठारह सौ उनानबे में की गई है। करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ए। कब की गई है? सत्रह जून अठारह सौ उनानबे। Next question, the Edward Mills कब स्थापित की गई है? उन्नीस सौ बारह, उन्नीस सौ छः, उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ उन्नीस। दी एडवर्ड मिल्स है ये आपके स्थापित की गई है उन्नीस सौ छः में। कहाँ पर स्थापित की गई है? तो ये आपके ब्यावर जिले में स्थापित की गई है। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा बी उन्नीस सौ छः। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, महालक्ष्मी मिल्स कब स्थापित की गई है? अठारह सौ चौबीस, उन्नीस सौ पच्चीस, उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ चौरासी। तो महालक्ष्मी मिल्स है ये आपके स्थापित उन्नीस सौ पच्चीस में की गई है। करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का प्रथम पूर्ण साक्षर गांव कौन सा है? मसूदा, कवास, बायतू, फलोदी। तो राजस्थान का प्रथम पूर्ण साक्षर गांव मसूदा है। ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा और मसूदा आपके ब्यावर जिले में स्थित है। बादशाह का मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? अलवर, भरतपुर, बालोतरा, ब्यावर। तो बादशाह का मेला अब आपका नया जिला जो ब्यावर है वो राइट आंसर हो जाएगा। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आगी बाण समाचार पत्र का प्रकाशन ब्यावर से किसने किया? विजय सिंह पथिक, जयनारायण व्यास, राणा सांगा, मालदेव। तो आगी बाण समाचार पत्र का प्रकाशन ब्यावर से जयनारायण व्यास ने किया है। करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, डेली आपको इस यूट्यूब चैनल पर इसी तरह राजस्थान के नए जीके के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। टॉडगढ़ दुर्ग का निर्माण किसने किया? महाराणा कुंभा, अजयराज, जेम्स टॉड, मालदेव। तो टॉडगढ़ दुर्ग का निर्माण है वो आपके कर्नल जेम्स टॉड ने किया है। सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नाम में स्पष्ट है, टॉडगढ़ का टॉड याद रख लो और कर्नल जेम्स टॉड आपको नाम याद रह जाएगा। तो टॉडगढ़ का निर्माण कर्नल जेम्स टॉड ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्यावर में स्थित कुशाल माता का मंदिर किसने बनवाया? महाराणा कुंभा, महाराणा प्रताप, राणा सांगा, मालदेव। तो ब्यावर में स्थित कुशाल माता का जो मंदिर है वो आपके महाराणा कुंभा ने बनाया है। करेक्ट आंसर हो जाएगा महाराणा कुंभा, यानी कि ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गिरी सुमेल का युद्ध कब हुआ? 1526, 1564, 1544, 1626। तो गिरी सुमेल का युद्ध है वो आपके आंसर राइट हो जाएगा 5 जनवरी 1544 को हुआ था। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये किसके बीच में हुआ था? तो गिरी सुमेल का युद्ध राव मालदेव और शेरशाह सूरी के मध्य हुआ था, जिसमें शेरशाह सूरी ने मालदेव को हरा दिया था या पराजित कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की राधा किसे कहते हैं? किशोरी देवी, जमुनाबाई, मीराबाई, कमला बेनीवाल। तो राजस्थान की राधा मीराबाई को कहा जाता है। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मीराबाई का जन्म कहाँ हुआ? फलोदी, कुड़की, पोकरण, परबतसर। तो मीराबाई का जन्म कहाँ हुआ? कुड़की आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये इस बार आपके संगणक भर्ती परीक्षा में भी पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्यावर जिला किस संभाग में स्थित है? भरतपुर, जोधपुर, अजमेर, बीकानेर। तो ब्यावर जिला आपके अजमेर संभाग में स्थित है। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्यावर जिले के प्रथम जिला कलेक्टर कौन है? रोहिताश्वर सिंह तोमर, प्रताप सिंह, डॉक्टर मंजू, जसमीत सिंह संधू। तो ब्यावर जिले के प्रथम जिला कलेक्टर रोहिताश्वर सिंह तोमर हैं। ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्यावर जिले में कितनी तहसील हैं? तीन, सात, नौ, आठ। तो ब्यावर जिले में कितनी तहसील हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा ब्यावर जिले में सात तहसील हैं। बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब सात तहसील कौन कौन सी है तो आपको बता देता हूँ। ब्यावर, टाडगढ़, जैतारण, रायपुर, मसूदा, विजयनगर और बदनौर, ये आपकी सात तहसील है ब्यावर जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्यावर जिले में कितनी उपखंड है? तीन, सात, छः, आठ। तो सात तहसील है और उपखंड की बात करें तो उपखंड है आपके छः। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सी, छः उपखंड है ब्यावर जिले में। छः कौन कौन से उपखंड है? तो छः है ब्यावर, टाडगढ़, जैतारण, रायपुर, मसूदा और बदनौर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बर और शिवपुर घाट दर्रा राजस्थान के किस जिले में स्थित हैं? अजमेर, ब्यावर, अनूपगढ़, बालोतरा। तो बर और शिवपुर घाट दर्रा राजस्थान के ब्यावर जिले में स्थित हैं। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की पहली कपड़ा मिल कृष्णा मिल किस जिले में स्थित है? बाड़मेर, ब्यावर, अनूपगढ़, बालोतरा। तो राजस्थान की पहली कपड़ा मिल कृष्णा मिल है, ये आपके ब्यावर जिले में स्थित है। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और स्थापित अठारह सौ उनानबे में की गई थी। राजस्थान में प्रथम मिशनरी केंद्र किस जिले में स्थापित किया गया था? अजमेर, ब्यावर, अनूपगढ़, बालोतरा। तो राजस्थान में प्रथम मिशनरी केंद्र आपके ब्यावर जिले में स्थापित किया गया। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि डेली आपको इसी तरह राजस्थान के नए जीके के क्वेश्चन इसी यूट्यूब चैनल पर देखने को मिलेंगे। देवर भाभी होली राजस्थान के किस जिले में खेली जाती है? उदयपुर, जयपुर, ब्यावर, अजमेर। तो देवर भाभी होली राजस्थान के ब्यावर जिले में खेली जाती है। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्यावर जिले में कौन सी भाषा बोली जाती है? मेवाती, राजस्थानी, हिंदी, उपयोग सभी। तो ब्यावर जिले में उपयोग सभी हो जाएगा। मेवाती, राजस्थानी, हिंदी तीनों भाषाएं बोली जाती हैं। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्यवर्ती अरावली की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तारागढ़, नागपाड़, गोरमजी, टॉडगढ़। अब मध्यवर्ती अरावली की पूछी जा रही है तो सबसे ऊंची चोटी होगी आपके गोरमजी। करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा गोरमजी। सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। इस चोटी की ऊंचाई की बात करें तो 934 मीटर ऊंचाई है, जो कि राजस्थान के ब्यावर जिले में स्थित है। इसके अलावा और ऐतिहासिक स्थल ब्यावर जिले में कौन-कौन से हैं आपको बता देता हूं। श्री सीमेंट का कारखाना आपके ब्यावर जिले में स्थित है। इसके अलावा the Edward mills, Mahalakshmi mills अभी मैंने आपको बताया था उनकी स्थापना, ये भी आपके ब्यावर जिले में स्थित हैं। इसके अलावा आपके तिलपटी उद्योग के लिए प्रसिद्ध जो जिला है वो आपके ब्यावर जिला है, तिलपटी उद्योग के लिए प्रसिद्ध। तेजा चौक की बात करें तो ब्यावर जिले में स्थित है तेजा चौक। बादशाह की सवारी की बात करें तो बादशाह की सवारी भी आपके ब्यावर जिला आंसर हो जाएगा। बादशाह का मेला अभी मैंने आपको बता दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्यावर जिले की कितने जिलों से सीमा लगती है? तीन, सात, पाँच, आठ। तो ब्यावर जिले की जो सीमा है वो आपके सात जिलों से लगती है। कितने जिलों से लगती है? सात जिलों से लगती है। बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। वो सात जिले कौन कौन से हैं आपको बता देता हूँ। अजमेर, नागौर, जोधपुर ग्रामीण, पाली, राजसमंद, भीलवाड़ा और केकड़ी, ये सात जिले हैं जिनकी सीमा ब्यावर से लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्यावर जिले का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? चार अगस्त, तीन अगस्त, छः अगस्त, सात अगस्त। तो प्रत्येक वर्ष सात अगस्त को ब्यावर जिले का स्थापना दिवस मनाया जाएगा। डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि नए जिले सभी आपके सात अगस्त को ही स्थापित किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्यावर जिले में पंचायत समितियां कितनी है? आठ, एक, दो, पाँच। तो पंचायत समितियों की बात करें तो ब्यावर जिले में आपके पांच पंचायत समितियां हैं। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कितनी पंचायत समितियां हैं? पांच पंचायत समितियां हैं। और कुल ग्राम पंचायत की बात करें तो पंचायत समिति पाँच है, कुल ग्राम पंचायत है एक सौ इक्यानवे और कुल राजस्व ग्राम की बात करें तो वो टोटल है आपके सात सौ सत्तर। तो ये थे आज के क्वेश्चन आपके ब्यावर जिले से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन। डेली आपको इसी तरह नए जिलों से रिलेटेड एमसी क्वेश्चन इसी यूट्यूब चैनल पर देखने को मिलेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। पीडीएफ आपको वन के व्यू क्रॉस होने के बाद हमारा टेलीग्राम ग्रुप पे देखने को मिलेगी, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।